आज की कक्षा में आपका स्वागत है। आज की इस कक्षा में हम लोग कक्षा 11 के hindi विषय के काव्यखंड से साखी शीर्षक के अंतर्गत आने वाले पदों की व्याख्या करेंगे। साखी कबीरदास की रचना है। तो आइए आज की इस क्लास को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जैसा कि आपके पाठ्य पुस्तक में दिया गया है, साखी क्या है, इसकी एक छोटी सी व्याख्या यहाँ की गई है। तो जरा सा हम इसको पढ़ लेते हैं, तब हम इसमें आने वाले पदों की व्याख्या करेंगे। देखें, आपके पुस्तक में दिया गया है कि अनुभूति से साक्षात्कृत सत्य को प्रकट करने वाली उक्ति को साखी कहते हैं। वस्तुतः संस्कृत के साक्षी शब्द का विकृत रूप ही साखी है, जो धर्मोपदेश के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। दोहा छंद में रचित साखी कबीर की शिक्षा और उनके सिद्धांतों का निरूपण अधिकांशतः हुआ है। कबीर के आध्यात्मिक अनुभवों पर आधारित होने के कारण उनके दोहों को साखी नाम दिया गया है। तो यहाँ हमने समझा कि साखी एक प्रकार से धर्मोपदेश हैं, जो कबीर के आध्यात्मिक अनुभवों पर आधारित हैं, है ना। इसी कारण से इस शीर्षक को साखी नाम दिया गया है। तो ये तो हुई शीर्षक का अर्थ। अब हम इसमें आने वाले दोहों को समझने का प्रयास करेंगे। चलते हैं सबसे पहले दोहे की ओर। यहाँ देखें, जो पहला दोहा है, बलिहारी गुरु आपणे देवहाड़ी के बार, जिन मानिस तै देवता करत न लागी बार। तो यहाँ कबीरदास जी कहते हैं गुरु की महिमा का वर्णन करते हुए कि हे बलिहारी गुरु, हे बलिहारी गुरु, मैं आपके ऊपर अपने प्राण न्यौछावर करने को तैयार हूँ। यहाँ जो हाड़ी शब्द आया हुआ है, हाड़ी शब्द का अर्थ शरीर है, शरीर है, और देव जो शब्द है इसका अर्थ है देना। तो कबीरदास जी कहते हैं बलिहारी गुरु, हे गुरु, मैं आप पे बलिहारी हूँ, आपने और अपना यह शरीर आपके ऊपर बारने अर्थात वारने को तैयार हूँ, न्यौछावर करने को तैयार हूँ। हे बलिहारी गुरु, आपको मैं अपना शरीर न्यौछावर करता हूँ।
जिन मानिस तै देवता करत न लागी बार। जिन्हों, जिनके द्वारा, जिन्होंने मानिस अर्थात मनुष्य को, तै यानी को देवता करते यानी देवता बनाते हुए न लागी बार, बार यानी समय, अर्थात जिस गुरु ने इस मनुष्य को देवता बनाने में जरा भी देर नहीं किया, जरा भी समय नहीं लगाया, उस बलिहारी गुरु पर मैं अपने शरीर को न्यौछावर करता हूँ, मैं अपने शरीर को वारता हूँ। तो यहाँ गुरु की महिमा का वर्णन करते हुए कबीरदास जी ने समझाया कि गुरु के लिए हम संपूर्ण शरीर ही त्याग कर सकते हैं, हमें गुरु की सेवा में तन मन धन से समर्पित रहना चाहिए, क्योंकि वही हैं जिन्होंने हमें सामान्य मनुष्य से देवता की श्रेणी में लाकर खड़ा किया। चलते हैं दूसरे दोहे की ओर। यहाँ दूसरे दोहे में भी कबीरदास जी सतगुरु की, अर्थात जो सच्चे गुरु हैं, उनकी महिमा का वर्णन करते हुए कहते हैं कि सतगुरु की महिमा अनंत, अनंत किया उपकार, लोचन अनंत उघाड़िया, अनंत दिखावण हार। तो यहाँ कबीरदास जी कहते हैं कि सतगुरु की महिमा अनंत है। यहाँ ध्यान रखना होगा कि कबीर उस निर्गुण ब्रह्म को, उस परमपिता परमेश्वर को कभी सतगुरु कहते हैं, कभी राम कहते हैं, कभी कृष्ण कहते हैं। इन सभी नामों से वो परमपिता परमेश्वर निर्गुण ब्रह्म की ही बात करते हैं। तो वो कहते हैं सतगुरु की महिमा अनंत, कि जो सतगुरु हैं, जो सच्चे गुरु हैं, उनकी महिमा अनंत है। अनंत किया उपकार, और उन्होंने हमारे ऊपर अनंत उपकार किए हैं। सतगुरु ने हमारे ऊपर अनंत उपकार किए हैं। लोचन अनंत उघाड़िया, लोचन अर्थात नेत्र, उन्होंने क्या किया है? सतगुरु ने हमारे अनंत नेत्रों को उघाड़ दिया है, अर्थात खोल दिया है, अर्थात हर प्रकार से ज्ञान दिया है। यहाँ अनंत का अर्थ है हर प्रकार का ज्ञान। तो उन्होंने सभी ज्ञानों से हमें युक्त किया है, अर्थात हमें ज्ञान का प्रकाश दिया है। तो नेत्र लोचन अनंत उघाड़िया, अर्थात उन्होंने हमारे सभी नेत्र खोल दिए हैं, अर्थात संपूर्ण ज्ञान प्रदान कर दिया है। अनंत दिखावण हार, और फिर उस अनंत अर्थात परम ब्रह्म के हमें दर्शन करा दिए हैं। दिखावणहार यानी दिखाने वाला। तो उन्होंने अनंत ब्रह्म का, उस परम पिता परमेश्वर का हमें दनन, दर्शन करा दिया है, दिखा दिया है। इसी कारण से सतगुरु की महिमा अनंत है, वह अवर्णनीय है, उसका वर्णन करना संभव नहीं है। चलते हैं अगले दोहे पर, तीसरा दोहा।
दीपक दिया तेल भरी, बाती दई अघट, पूरा किया बिसाहुणा, बहुरी न आवऊं हट। यहाँ देखेंगे कबीरदास जी कहते हैं कि दीपक, यहाँ पे रूपक अलंकार का प्रयोग है। दीपक दीपक का अर्थ यहाँ पे ज्ञान है। ईश्वर ने हमें ज्ञान रूपी दीपक दिया। ईश्वर ने हमें ज्ञान रूपी दीपक दिया और उसमें तेल, तो भगवत स्नेह, भगवान के प्रति जो हमारा प्रेम है, तो भगवत प्रेम की उसका उसमें तेल भरा, दीपक दिया तेल भरी, अर्थात ईश्वर ने हमें ज्ञान रूपी दीपक में ईश्वर प्रेम रूपी तेल भर के दिया और बाती दई अघट, और उसमें अघट अर्थात न घटने वाली, अघट अर्थात न घटने वाली, न समाप्त होने वाली बाती, यानी ईश्वर की भक्ति रूपी बत्ती जो कभी कम न पड़े, कभी घटे न, वो बत्ती हमें दी। तो ज्ञान रूपी दीपक में भगवत प्रेम रूपी तेल और भगवत भक्ति रूपी कभी न घटने वाली बत्ती उसमें दी। पूरा किया बिसाहुणा, और इस प्रकार से इस ज्ञान रूपी दीपक के सहारे हमने क्या किया, बिसाहुणा पूरा किया। अर्थात जो व्यापार था, जो क्रय विक्रय था, उस जो जन्म मरण का बंधन था, उसे हमने पूरा कर लिया, पूर्ण कर लिया। बहुरी न आवऊं हट, अब लौट करके इस दुनिया के बाजार में हम दोबारा आने, बहुरी अर्थात दोबारा न आओ यानी नहीं आना, तो इस बाजार में हम दोबारा आने वाले अब नहीं हैं, क्योंकि हमारा बिसाहुड़ा इस ज्ञान रूपी दीपक जिसमें ईश्वर भक्ति रूपी तेल था और ईश्वर प्रेम रूपी तेल और कभी न घटने वाली ईश्वर भक्ति रूपी बत्ती थी, उसके सहयोग से, उसके द्वारा हमने इस बिसाहुणा को अर्थात इस जन्म मरण के बंधन को पूर्ण कर लिया। अब हम यहाँ लौट के आने वाले नहीं हैं। चौथा दोहा कबीरदास जी लिखते थे, लिखते हैं, बूढ़े थे परि उबरे, बूढ़े थे परि उबरे, गुर की लहर चमंकी, भेरा देखा जर्जरा, उतरी पड़े फरंकी। यहाँ कबीरदास जी कहते हैं कि हम तो बूढ़े थे, अर्थात हम अज्ञानता के अंधकार में, अज्ञानता के सागर में डूबे हुए थे, लेकिन परि, परंतु अर्थात लेकिन उबर गए, अर्थात उस अंध अज्ञानता के अंधकार से हम निकल गए। कैसे निकल गए? गुरु की लहरी चमक, यानी गुरु के ज्ञान का जो प्रकाश हुआ, ज्ञान की जो लहर उठी, उस लहर की चमक से हम अंधकार रूपी, अज्ञानता रूपी अंधकार से दूर हो गए, अर्थात उससे निकल गए, उससे मुक्त हो गए। भेरा देखा जर्जरा, जर्जरा अर्थात जर्जर, भेरा हम नाव को कहते हैं। तो यह जो शरीर है उसी को यहाँ नाव का रूप दिया गया कि हमारा जो यह जर्जर शरीर है, नाव रूपी जर्जर शरीर है, जब इसको देखा, इसको जाना, अर्थात हमने इस शरीर के सत्य को समझा, जब हमें पता चला कि यह शरीर नाशवान है, इससे मोह व्यर्थ है, तो इसको त्याग करके उतर ही पड़े फरंग, यानी हम इससे दूर चले गए, अर्थात आत्मा इस शरीर का त्याग करके परमात्मा से मिलने के लिए तैयार हो गई। तो बूढ़े थे पर उबरे, यानी हम अज्ञानता के प्रकाश में डूबे हुए थे, हमें सत्य का ज्ञान नहीं था, लेकिन जब गुरु के ज्ञान का प्रकाश चमका, जब गुरु के ज्ञान की लहर चमकी, तो सारा अज्ञान दूर हो गया। हमें ज्ञान हुआ कि यह जो शरीर है, यह जो नाव भेरा रूपी शरीर है, यह नाशवान है, इससे मोह व्यर्थ है, तो इससे निकल करके हम अब किनारे हो गए, अर्थात अब हम ईश्वर में समा जाने के लिए, ईश्वर में मिल जाने के लिए तैयार हैं। आगे पांचवें दोहे में कबीरदास जी कहते हैं, चिंता तो हरि नाव की और न चिंता दास, जो कुछ चितवे राम बिन सोई काल की पास। कबीरदास जी कहते हैं कि मनुष्य को केवल हरि नाम की, भगवान के, हरि अर्थात भगवान और नाव यानी यहाँ नाम है, तो मनुष्य को केवल ईश्वर के नाम का स्मरण करना चाहिए। चिंता का अर्थ यहाँ स्मरण है, तो केवल भगवान के नाम का, भगवत भक्ति का ही हमें चिंतन करना चाहिए, भगवान के नाम का ही हमें बार बार जाप करना चाहिए। और न चिंता दास, और जो भक्त हैं उन्हें और दूसरी कोई चिंता, कोई चिंतन दूसरा होना ही नहीं चाहिए। ईश्वर नाम के अलावा जो भक्त हैं उन्हें कोई और चिंता, कोई और चिंतन होना नहीं चाहिए, केवल ईश्वर नाम का ही चिंतन करना चाहिए। क्योंकि आगे वो कहते हैं, जो कुछ चितवे राम बिन, हम राम के अलावा जो कुछ भी चिंतन करते हैं, जो भी हम चिंताएँ करते हैं, जो भी हम विचार करते हैं, सोई काल की पास, वो सब क्या है? वो सब काल का अर्थात मृत्यु का बंधन है।
तात्पर्य यह है कि जब तक हम राम के अलावा, भगवान के नाम के अलावा, परम पिता परमेश्वर के अलावा अन्य बातों का, अन्य आसक्तियों का चिंतन करते रहेंगे, तब तक हम काल के बंधन में बंधे हुए हैं। इस काल के बंधन को तोड़ने का, उससे निकलने का एकमात्र जो मार्ग है वो ईश्वर नाम का स्मरण है। तो हमें केवल ईश्वर नाम का स्मरण करना चाहिए, बाकी चिंताएँ भक्तों के लिए नहीं हैं। जो इस काल के बंधन से मुक्त होना चाहते हैं उनके लिए सांसारिक चिंताएँ नहीं हैं। आगे चलते हैं छठवें दोहे की ओर। कबीरदास जी कहते हैं, तू तू करता तू भया, मुझ में रही न हूँ। तू तू करता तू भया, मुझ में रही न हूँ। बारी फेरी बलि गई, जित देखूँ तित तू। तो यहाँ कबीरदास जी कहते हैं कि तू तू करता तू भया, अर्थात वो परमात्मा से कहते हैं कि तुम्हारा नाम स्मरण करते करते, तुम्हारा जाप करते करते, तुम्हारा चिंतन करते करते मैं तू अर्थात तुम्हारे जैसा ही हो गया। और जब मैं तुम्हारे जैसा हो गया तो मुझमें रही न हूँ, हूँ अर्थात अहंकार, तो मुझमें अहंकार नहीं रह गया, अर्थात मैं तुम्हारे जैसा ही हो गया। बारी फेरी बलि गई, जित देखो तित तू। तो अब जो ये जन्म मरण का बंधन है वो जल गया, बलि गई अर्थात जल गई, तो जन्म मरण का बंधन समाप्त हो गया, खत्म हो गया। अब मैं जित यानी जिधर भी देखता हूँ, तित अर्थात वहाँ तुम्हें पाता हूँ। तो यहाँ कबीरदास जी भगवान के नाम के चिंतन की महिमा बताते हुए कहते हैं कि भक्त उनका स्मरण करते करते हुए, भक्त भगवान का स्मरण करते करते भगवान में ही समा जाता है, वह भगवान स्वरूप हो जाता है, उसमें अहंकार लेश मात्र भी नहीं रहता और फिर वह जन्म मरण के बंधन से छूट जाता है, जन्म जीवन के जो कष्ट हैं उनसे मुक्ति पा जाता है और फिर वह जहाँ देखता है उसे वह नारायण ही दिखाई देते हैं। तो ये रहा छठवां दोहा। चलते हैं सातवें दोहे की ओर। कबीरदास जी कहते हैं, कबीर सूता क्या करे, काहे न देखे जागी, जाके संग ते बिछुड़िया ताहि के संग लागी। तो यहाँ कबीरदास जी कहते हैं सूता, सूता का अर्थ है सोना। तो कबीरदास जी कहते हैं कि तू सोकर क्या करता है, अब यहाँ सोने शब्द का व्यापक अर्थ समझेंगे तो सोना अर्थात है अज्ञानता में पड़े रहना, ज्ञान को न प्राप्त करना। तो कबीरदास जी कहते हैं कि तुम अज्ञान के अंधकार में पढ़ करके क्या कर रहे हो? काहे न देखे जाग, तुम जाग कर देखते क्यों नहीं हो? अर्थात तुम सत्य को जानने का प्रयास क्यों नहीं करते? क्यों नहीं सत्य को जान जाते हो? क्यों नहीं सत्य का ज्ञान करते हो? क्यों नहीं सत्य का अनुभव करते हो? है ना? आगे कहते हैं, जाके संग तय बिछुड़िया, तुम जिसके संग से, जिसके सत्संगति से बिछड़ गए, ताहि के संग लागी, तो उसी के संग लग जाओ, उसी में तुम्हारा कल्याण है। तो हम किससे, किसके संगत से बिछड़ गए? तो हम परमपिता परमेश्वर के अंश हैं। उसी परमपिता परमेश्वर से जब यह आत्मा पृथक हुई तो हमने कहा कि वह बिछुड़ गई, अलग हो गई, और जब उसी के संग पुनः लग जाएगी तो उसका कल्याण हो जाएगा। तो यहाँ सोना अज्ञानता का परिचायक है, जागना सत्य को जानना है। तो कबीरदास जी यह कहते हैं मनुष्य से कि हे मनुष्य, तू अज्ञानता के अंधकार में मत पड़ा रह, तू जाग, सत्य का ज्ञान कर, और जिससे तू बिछड़ गया, जिस परम पिता परमेश्वर से तू अलग हो गया, पुनः उसी का स्मरण कर, उसी के संग संग लग जा, इसी में तुम्हारा कल्याण है, इसी से तुम्हें मुक्ति प्राप्त होगी। सातवां दोहा हमने समझा, समझते हैं अब आठवें दोहे को। लिखते हैं कबीरदास जी, केशव कही कही कूकिए, ना सोइए असरार, रात दिवस कै कुंकणे कबहूँ लगे पुकार। कबीरदास जी कहते हैं केशव, केशव अर्थात केशव, केशव अर्थात भगवान श्री कृष्ण। तो यहाँ परम परम ब्रह्म को, जो निर्गुण निराकार ब्रह्म है, उन्हें कबीरदास जी यहाँ पर केशव से संबोधित करते हैं। उनको श्री कृष्ण बताते हुए कहते हैं कि केशव कही कही कूकिए, अर्थात कूकिए अर्थात उसको बोलिए, दोहराइए, नाम जाप करिए। तो कहते हैं केशव कही कही कूकिए, यानी बार बार भगवान का नाम लीजिए, बार बार भगवान के नाम का जाप करिए। ना सोई असरार, असरार यानी आलस्य में, आलस्य में न पड़े रहिए, है ना। हमेशा ईश्वर के नाम का स्मरण करिए, क्योंकि रात दिवस के कुंकणे, रात और दिन ईश्वर का जब हम स्मरण करते हैं तो कभी न कभी, कबहूँ अर्थात कभी न कभी लगे पुकार, ईश्वर तक हमारी बात पहुँचेगी ही पहुँचेगी, अर्थात ईश्वर की कृपा हम पर होगी ही होगी और हम इस बंधन से मुक्त हो जाएंगे, हम परम पिता परमेश्वर को प्राप्त कर लेंगे। तो केशव कही कही कूकिए, ना सोइए असरार, रात दिवस के कूकड़े कबहू लगे पुकार। ये था आठवां दोहा। चलते हैं नौवें दोहे की ओर। कबीरदास जी कहते हैं, लंबा मार्ग दूरी घर, बिकट पंथ बहुमार, कहो संतों क्यों पाइए दुर्लभ हरि दीदार। लंबा मार्ग, कबीरदास जी कहते हैं कि ये जो भक्ति का मार्ग है वह बड़ा ही दुर्गम है, बड़ा ही विकट है, बड़ा ही लंबा मार्ग यानी रास्ता, पथ है ना। तो लंबा मार्ग ईश्वर तक पहुँचने का जो ये भक्ति मार्ग है ये बहुत ही लंबा मार्ग है, बहुत ही बड़ा मार्ग है। और ईश्वर की प्राप्ति यानी ईश्वर के सन्निकट पहुँचना, तो वह जो हमारा लक्ष्य है वो बहुत ही दूर है। और जो पंथ, जो रास्ता है, जो मार्ग है वो बहुत ही विकट, बहुत ही दुष्कर, बहुत ही कठिन है। और उस पंथ में बहुमार, बहुत प्रकार की यातनाएँ हैं, बहुत प्रकार के उसमें बाधाएँ हैं। मद, मोह, ईर्ष्या, लोभ, क्रोध, ये सब उसमें आने वाले ऐसे मार हैं जो हमें भक्ति के पथ से विपथ करने का प्रयास करते हैं। तो मार्ग ईश्वर भक्ति का, ईश्वर को प्राप्त करने का जो भक्ति मार्ग है वो बहुत लंबा है, जो रास्ता है वो बहुत ही विकट है और उस रास्ते में काम, क्रोध, मद, लोभ नाम जैसी बहुत सारी बाधाएँ हैं। कहो संतों क्यों पाइए दुर्लभ हरिदीदार। तो यहाँ कहते हैं कबीरदास जी कि हे संतो, कहो क्यों पाइए, किस प्रकार से हम जो ईश्वर का दुर्लभ दर्शन, दीदार यानी दर्शन है, जो दुर्लभ दर्शन है वह किस प्रकार से और क्यों प्राप्त करें। आगे चलते हैं दसवें दोहे पर। कबीरदास जी कहते हैं, यह तन, यह तन जालौं मसि करौं, लिखौं राम का नाम, लेखनी करौं करंक की, लिख लिख राम पठाऊं। बहुत ही सुंदर दोहा, बहुत ही मार्मिक दोहा यहाँ कबीरदास जी कहते हैं। कहते हैं कि यह तनु जालौं मसी करौं, इस शरीर को जालौं यानी जलाकर, कबीरदास जी कहते हैं कि मैं इस शरीर को जलाकर मसी अर्थात स्याही करूँ, स्याही बना दूँ। जो शरीर के जलने पर जो राख होगी उस राख को मैं स्याही बना दूँ। तो यह तन, यह तन जालों मसी करूँ।
इस शरीर को जलाकर मैं स्याही बना दूं, लिखूं राम का नाम, और उस स्याही से मैं राम का नाम लिखूं। उस स्याही से जो इस शरीर को जलाने से भस्म तैयार हुई, जो राख तैयार हुई, उस राख रूपी स्याही से मैं राम का नाम लिखूं। लेखन करऊं करंक की, करंक यानी अस्थि, तो अस्थि की लेखनी करूं, लेखन यानी कलम, कलम, तो जो अस्थि है उससे मैं कलम बना लूं और फिर उस कलम से जो भस्म रूपी शरीर की राख थी उस राख को मसी बना करके अर्थात स्याही बना करके मैं लिख लिख राम पठाऊं, मैं बार बार राम का नाम लिखकर राम तक भेजूं। ये जो भक्ति है, समर्पण है ईश्वर के प्रति, उसकी ये पराकाष्ठा है जो कबीरदास जी यहाँ कल्पना करते हैं। चलते हैं ग्यारहवें दोहे पर। कबीरदास जी कहते हैं, कै बिरहनी कू मीच दे, कै आपा दिखलाई, आठ पहर का दाझड़ा मोपे सहया न जाई। कै बिरहनी कू मीच दे। यहाँ कबीरदास जी कहते हैं कि हे ईश्वर, हे परमात्मा, हे परमपिता परमेश्वर, या तो इस बिरहनी अर्थात जो आपसे विलग हो गया, जो आपसे बिछुड़ गया, ये जो हमारी आत्मा है जो विरह की ज्वाला में जल रही है, या तो आप इसको मीच दें अर्थात इसे मार दें अर्थात मुक्ति दें, है ना, कै आपा दिखलाई, या आप अपना दर्शन दें। या तो इस विरह से व्याकुल इस शरीर का आप अंत कर दें, इसे मार दें, इसे मृत्यु दे दें, या आप स्वयं अपना दर्शन दिखाएं अर्थात दर्शन दें। क्योंकि आठ पहर का दाझना, ये जो आठ पहर का जलना है, जो आठों पहर यह जिस विरह की आग में जो हम जल रहे हैं, वह आग, वह जलन मोह पे सहिया न जाई, मुझसे बिल्कुल भी सहा नहीं जाता है। तो या तो हे परमात्मा इस जीवन का अंत कर दें, या आप दर्शन दे करके हमें कृतार्थ करें, क्योंकि आपसे वियुक्त होकर के, विमुख होकर के, आपसे अलग होकर के ये जो कष्ट हम झेल रहे हैं, यह विरह की जो आग है वो हमसे सही नहीं जाती है। तो ये ग्यारहवां दोहा रहा। चलते हैं बारहवें दोहे पर। कबीर रेख सिंदूर की काजल दिया न जाए। बहुत ही सुंदर यहाँ कहते हैं कबीरदास जी कि कबीर रेख सिंदूर की काजल दिया न जाए, नैनू रमैया रमि रहया दूजा कहाँ समाए। बहुत ही सुंदर कहते हैं कबीरदास जी कि जो सिंदूर की रेख होती है, अर्थात जो एक सुहागिन स्त्री की मांग होती है, बालों के बीच में जो स्त्रियां मांग काढ़ती हैं, ठीक ना, इसको सिंदूर की रेख कहते हैं, क्योंकि सुहागिन स्त्रियां यहाँ पे सिंदूर लगाती हैं। तो कबीरदास जी कहते हैं कि कबीर रेख सिंदूर की, कि कबीर हे, यहाँ जो सिंदूर की रेखा है इसमें काजल दिया ना जाए, इसमें कोई काजल नहीं लगा सकता। सिंदूर की जो रेख है, जो एक सुहागिन स्त्री की मांग है, उसमें कभी भी कोई काजल नहीं भर सकता, कोई काजल नहीं लगा सकता, यह कभी भी नहीं हो सकता, यह संभव है। और इसी प्रकार से जैसे सिंदूर की रेख में, सिंदूर की रेख अर्थात मांग में सुहागन स्त्री कभी काजल नहीं लगा सकती, उसी प्रकार से नैनू रमैया रमी रहया, ये जो हमारे नेत्र हैं, ये जो नयन हैं, ये जो हमारी आंखें हैं, इसमें रमैया अर्थात भगवान राम रमते हैं, विचरण करते हैं, रमण करते हैं, अर्थात बसे हुए हैं, इसमें राम रहते हैं। हमारे नेत्रों में रमैया रमते हैं अर्थात राम रहते हैं, दूजा कहाँ समाई। तो जैसे सिंदूर की रेख में काजल नहीं लग सकती, जब लगेगा तो वहाँ सिंदूर ही लगेगा, अन्यथा वो मांग खाली रहेगी। उसी प्रकार से जिन नेत्रों में राम रहते हैं, जिन नेत्रों में राम रमते हैं, वहाँ कोई और कहाँ समा सकता है, उन नेत्रों में किसी अन्य के लिए कोई स्थान नहीं है। बड़ा ही सुंदर दोहा है। आगे देखें, तेरहवें दोहे में कबीरदास कहते हैं, सायर नाही सीप बिन स्वाति बूंद भी नाही। सायर नाही सीप बिन स्वाति बूंद भी नाही, कबीर मोती नीप जाए शून्य शिशिर गढ़ माही। बहुत ही सुंदर लिखते हैं, कहते हैं कबीरदास जी कि सायर, सायर अर्थात सागर, समुद्र। तो सायर नाही, समुद्र नहीं, समुद्र नहीं, तात्पर्य कि समुद्र भी नहीं है। सीप बिन, और सीप भी नहीं है, न तो समुद्र है, न सीप है, और न ही स्वाति की बूंद, स्वाति बूंद भी नहीं, स्वाति की बूंद भी नहीं है। हम जानते हैं कि जब समुद्र में सीप होती है और जब स्वाति नक्षत्र में वर्षा होती है तो वही सीप, वर्षा की बूंद जब सीप में गिरती है तो मोती बनती है।
लेकिन यहाँ कबीरदास जी कहते हैं कि न तो सागर है, न तो समुद्र है, न तो सीप है, न ही स्वाति की बूंद है, है ना। सायर नाही, सागर नहीं, सीप बिन, सीप के बिना, स्वाति बूंद भी नहीं, स्वाति की बूंद भी नहीं है, कबीर मोती नीप जाए। फिर भी कबीरदास जी कहते हैं कि मोती निप जाए, मोती उत्पन्न हो रहा है, मोती उत्पन्न हो रहा है, मोती प्रकट हो रहा है, शून्य शिशिर गढ़ माही। तो हमारे शरीर में जो शीर्ष में, सिर में जो सुषुम्ना नाड़ी है, जो शिखर पे सुषुम्ना नाड़ी है, उस नाड़ी में क्या हो रहा है? मोती, ब्रह्म ज्ञान रूपी, ब्रह्म प्रकाश रूपी मोती उत्पन्न हो रहा है। तो समुद्र भी नहीं है, सीप भी नहीं है, स्वाति की बूंद भी नहीं है, लेकिन भगवान की कृपा से साधक साधना के अंतिम स्थिति में पहुंचता है, उसकी साधना सफल होती है और उसे ब्रह्मानंद का की प्राप्ति होती है। तो ब्रह्मानंद रूपी मोती, ब्रह्मानंद रूपी मोती उसके सुषुम्ना नाड़ी में उत्पन्न होती है, जबकि न तो सागर है, न सीप है, न ही स्वाति की बूंद है। चलते हैं अगले दोहे पर। कहते हैं कबीरदास, पाणी ही तै हिम भया, पाणी ही तै हिम भया, हिम हवे गया बिलाई। जो कुछ था सोई भया, अब कुछ कहा न जाए। तो पानी ही तय हिम भया, जो पानी था वही तो हिम अर्थात बर्फ बन गया। जो पानी था वही तो क्या हो गया, बर्फ बन गया। पानी ही तय हिम भया, और जब हिम बन गया, बर्फ बन गया, तो हिम हवे गया बिलाई, तो हिम हो करके, बर्फ हो करके वह बिलाई अर्थात घुल गया या गायब हो गया। गायब तो घुल गया या गायब हो गया। तो जो कुछ था सोई भया, यानी वह जो था वही हो गया। अब कुछ कहा न जाए, अब कहने को कुछ है नहीं, कुछ वर्णन करने को नहीं है और न कुछ कहने की सामर्थ्य है। तात्पर्य यह है कि पाणी यहाँ परमात्मा है और हिम आत्मा है, तो उसी परमात्मा से हिम अर्थात आत्मा का निर्माण हुआ और यह आत्मा पुनः उसी परमात्मा में विलीन हो गई, बिला गई, गायब हो गई, घुल गई, मिल गई। तो जो कुछ था, यानी जो कुछ था वो परमात्मा ही था और वह पुनः आत्मा परमात्मा में ही समाहित हो गया, परमात्मा में ही विलीन हो, विलीन हो गया। अब कुछ कहा न जाए, अब आगे कुछ कहने की सामर्थ्य नहीं है, क्योंकि यही यथार्थ है, यही सत्य है, यही ज्ञान है। चलते हैं अगले दोहे पर।
कहते हैं कबीरदास जी, पंखी उड़ाड़ी गगन को प्यंड रहया परदेश। पंखी उड़ाणी गगन को प्यंड रहया परदेश, पाणी पिया चंच बिन भूल गया यहु देश। तो यहाँ देखें, बड़ी सुंदर व्याख्या कबीरदास जी करते हैं। कहते हैं पंखी, पंखी अर्थात पक्षी, उड़ाड़ी तो पंक्षी जो है वह उड़ गया। कहाँ के लिए उड़ गया? गगन यानी आसमान में, आकाश को उड़ गया। पंखी अर्थात पंक्षी जो है वह आसमान में, आकाश में उड़ गया। पिंड रहया प्रदेश, जो पिंड, पिंड को हम शरीर कहते हैं, पिंड यानी शरीर, तो ये जो शरीर है वह इस परदेश में अर्थात इस मृत्यु लोक में रह गया। तो यहाँ जो पंखी यानी जो पक्षी कहा गया, वह पक्षी वह आत्मा का रूपक है। तो पंखी अर्थात आत्मा, तो आत्मा पंखी उड़ारी गगन को, अर्थात ये जो आत्मा है वह अब इस लोक को छोड़ करके परलोक की ओर चल दिया और जो शरीर है वह इसी मृत्यु लोक में रह गया। पानी पिया चंच बिन, और जब आत्मा इस शरीर को छोड़कर परमात्मा से मिलने के लिए चली गई, जब उसे परमात्मा का अनुभव हुआ तो वह आनंद कैसा है कि पानी पिया चंच बिन, चंच यानी चोंच, और चोंच यहाँ पर इंद्रियों का रूपक है, यानी जो हमारी इंद्रियाँ हैं, जो नेत्र हैं, जो स्वाद के लिए जिह्वा है, नासिका है, इस प्रकार के जो हमारी इंद्रियाँ हैं उनके बिना ही जब शरीर छूट गया तो इंद्रियाँ भी छूट गई, और चंच यानी इंद्रिय रूपी चोंच के बिना ही उस आत्मा रूपी पक्षी ने क्या किया? पाणी यानी ईश्वर, ईश्वर के सामीप्य का जो आनंद है उस आनंद रूपी पानी का यानी जल का उसने पान किया, पिया, है ना। तो बिना इंद्रियों के ही, बिना चोंच के ही आत्मा ने परमात्मा के मिलन का जो आनंद रूपी जल है उस जल का पान किया, और जब उस जल का पान किया, जब वह उस आनंद को प्राप्त कर लिया, तो फिर वह यह जो देश है, यह जो मृत्यु लोक है, यह भूल गया। तात्पर्य यह है कि अब वह यहाँ दोबारा आने वाला नहीं है। सोलहवां दोहा देखते हैं। कहते हैं कबीरदास जी, पिंजर प्रेम प्रकाशिया अंतरि भया उजास, मुख कस्तूरी महमही बाणी फूटी बास। बड़ा ही सहज दोहा है कबीरदास जी का, सधुक्कड़ी भाषा है, पंचमेल खिचड़ी जिसे आप कहते हैं। और सभी दोहों में एक प्रकार से देखा जाए तो शांत रस है, है ना। तो कहते हैं पिंजर प्रेम प्रकाशिया, ये जो शरीर रूपी पिंजर है, इस पिंजर में भक्ति रूप से उत्पन्न, ईश्वर भक्ति से उत्पन्न प्रेम का प्रकाश हुआ, ज्ञान हुआ और उस ज्ञान रूपी प्रकाश ने क्या किया? अंतर, शरीर के भीतर हमारे अंतर मन तक क्या किया? भया उजास, उजियाला फैला दिया, प्रकाश फैला दिया। तो जब हमारे शरीर में, हमारी आत्मा में प्रेम का प्रकाश फैला, अर्थात ईश्वर का प्रेम रूपी ज्ञान जब प्रकाशित हुआ तो उसने हमारे पूरे अंतर्मन को प्रकाशित कर दिया, उजाला कर दिया और मुख्य कस्तूरी महमई, जब ईश्वर का प्रेम हृदय में प्रस्फुटित हुआ तो हमारा जो मुख है, उस मुख में कस्तूरी के समान महमही, अर्थात कस्तूरी के समान वह गंधमय हो गया, उसमें से कस्तूरी जैसी सुगंध उत्पन्न हो गई और बाणी फूटी बास, और जो मुख से शब्द निकल रहे हैं उसमें उसी कस्तूरी की जो गंध उत्पन्न हुई वह सुबास अर्थात सुगंध के रूप में वाणी के साथ उत्पन्न होने लगी। तात्पर्य यह है कि जब व्यक्ति को ईश्वर का प्रेम प्राप्त होता है, जब वह ईश्वर के प्रेम में रम जाता है, तो उसे जीवन में चारों तरफ उम्मीद उजियाला ही दिखाई देता है और उसके मुख में लगातार राम नाम रूपी कस्तूरी की महक वास करती है और जब वह बोलता है तो ऐसा जान पड़ता है मानो उसकी वाणी में वही भगवत नाम की सुगंध का वास है। सुगंध, यहाँ वास का शब्द अर्थ जो दिखाएं तो वह सुगंध है। चलते हैं अगले दोहे पर। सत्रहवां दोहा है, नैना अंतरि आव तू, ज्यों हौं नैन झपेऊं, ना हौं देखौं और कूं, ना तुझ देखन देऊ। बड़ा ही सुंदर दोहा है। कितना बढ़िया कबीरदास जी कहते हैं कि नैना अंतरि आव तू, कि हे ईश्वर, हे परमपिता, तुम इस नैनों में, इन आँखों के अंदर आ जाओ। तुम इन आँखों के अंतर में, इन आँखों के अंदर समा जाओ, इन आँखों में प्रवेश कर जाओ। नैनाम अंतर आव तू, ज्यों हो नैन झपेऊं, और जैसे ही तुम इन नैनों के अंतर में, इन आँखों के भीतर आओगे, आते हो, वैसे ही ज्यों हो त्यों ही मैं क्या करूँगा, नैन झपेऊं, अपनी आँखें बंद कर लूँगा, है ना। भगवान से यहाँ कबीर दास जी कहते हैं कि जैसे तुम इन आँखों में समा जाओ और जैसे ही तुम इन आँखों में समाओगे, मैं अपनी आँखें झपेऊं यानी बंद कर लूँगा, आँखें बंद कर लूँगा। क्यों कहते हैं आँखें बंद कर लूँगा?
कहते हैं कबीरदास जी, ना हों देखूं और को, आंखें बंद कर लूंगा, क्योंकि जब तुम हमारी मेरी आंखों में समा जाओगे तो मैं हूँ यानी मैं किसी और को नहीं देखूंगा, किसी और को नहीं देखूंगा तो किसी और को न देख सकूं, इसलिए मैं अपनी आंखें बंद कर लूंगा। ना तुझ देखन देऊं और न ही तुम्हें भी किसी और को देखने दूंगा। तुम्हें इन आंखों में बंद कर लूंगा तो कोई और तुम्हें देख नहीं पाएगा और मैं किसी और को भी नहीं देखूंगा। तो बहुत ही सुंदर अद्भुत भक्ति का भाव यहाँ पर आप देखेंगे जो कबीरदास जी अपने इस दोहे के माध्यम से प्रकट कर रहे हैं। चलते हैं अगले दोहे पर। कबीरदास जी कहते हैं कि कबीर हरि रस यों पिया, बाकी रही न थाकी, पाका कलश कुम्हार का बहुरी न चढ़ई चाकी। बहुत ही सुंदर वर्णन है। कहते हैं कबीरदास जी कि हरि रस यों पिया, मैंने भगवान के नाम का रस, भगवान का के नाम का रस यों इस प्रकार पी लिया है, इस प्रकार पी लिया है, मैं हरि के रस में इस प्रकार से डूब गया हूँ, बाकी रही न था कि कि मेरी अब कोई तृष्णा, कोई थाकी, कोई प्यास अब शेष नहीं बची है। मैंने हरि रस का इस प्रकार से पान कर लिया है कि अब कोई भी तृष्णा, कोई भी इच्छा, कोई भी प्यास शेष नहीं बची है। अब मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। जिस प्रकार से पाका कलश कुम्हार का, जिस प्रकार से कुम्हार के द्वारा बनाया गया, पकाया गया जो कलश होता है, जब वह एक बार पक जाता है, जब कच्ची मिट्टी पक्के कलश में बदल जाती है, तो वह दोबारा उस कुम्हार के चाक पर नहीं चढ़ती है, दोबारा उससे कोई पात्र नहीं बना सकता। उसी प्रकार से जिस जब मैंने भगवान के आनंद का पान कर लिया, भगवान के रस को पी लिया, तो मेरे अंदर अब और कोई प्यास, कोई इच्छा, कोई लालसा, कोई तृष्णा नहीं रह गई। तो अब मैं सभी प्रकार के इच्छाओं से मुक्त हो चुका हूँ। जिस प्रकार से कुम्हार का पका हुआ कलश दोबारा चाक पर नहीं चढ़ता, उस प्रकार से अब मुझे दोबारा कोई इच्छा, कुछ और पाने की इच्छा नहीं शेष बची है, क्योंकि मैंने हरि नाम रूपी रस का पान कर लिया है। तो बहुत ही सुंदर दोहा था यह। चलते हैं उन्नीसवें दोहे की ओर। कबीरदास जी कहते हैं, हेरत हेरत हे सखी रहिया कबीर हिराई। तो यहाँ अनुप्रास अलंकार का बहुत अच्छा प्रयोग है। हेरत हेरत हे सखी रहिया कबीर हिराई, बूंद समानी समद में सो कत हेरी जाई। कहते हैं कबीरदास जी कि हेरत हेरत हे सखी, कबीरदास जी कहते हैं कि हे परमात्मा, यहाँ सखी वह परम पिता परमेश्वर को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे सखी, अर्थात हे परम पिता परमेश्वर, हे भगवान, हे नारायण, तुम्हें ढूंढते ढूंढते, हेरत हेरत यानी ढूंढना, तो तुम्हें ढेर ढूंढते ढूंढते रहिया कबीर हिराए, मैं खुद गायब हो गया, मैं खुद खो गया। तुम्हें ढूंढते ढूंढते हे परमात्मा, हे परमपिता परमेश्वर, मैं खुद ही खो गया। तुम्हें खोजते खोजते, तुम्हें ढूंढते ढूंढते मैं खुद ही खो गया, मैं खुद ही गायब हो गया, मैं खुद ही खो गया। और बूंद समानी समद में, जिस प्रकार से बूंद, जो जल की एक बूंद है, अगर समुद्र में समा जाए तो सो कत हेर जाई, वह भला किसके द्वारा ढूंढी जा सकती है। जिस प्रकार से बूंद समुद्र में समा जाने के बाद, समुद्र में प्रवेश कर जाने के बाद उसे आप ढूंढ नहीं सकते, उसी प्रकार से कबीरदास जी कहते हैं कि मैं तुम्हें ढूंढते ढूंढते, अर्थात तुम्हारा स्मरण करते करते, तुम्हारी राह देखते देखते तुम में ही खो गया हूँ, अर्थात यह आत्मा इस उस परमात्मा में मिल गई है। ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से समुद्र की बूंद, सॉरी जल की बूंद समुद्र में समा गई है, मिल गई है, अब उसे अलग से ढूंढा नहीं जा सकता है। उसी प्रकार से मैं भी तुम में समा गया हूँ, अब मेरा कोई पृथक अस्तित्व नहीं है, मेरी कोई पृथक पहचान नहीं है। अगला दोहा देखेंगे। कबीर यहु घर प्रेम का, खाला का घर नाही, शीस उतारे हाथ करी, सो बैठे घर माही। तो कबीरदास जी कहते हैं कि यह जो घर है वह प्रेम का है। घर कौन सा? तो घर अर्थात भक्ति का। तो यह जो भक्ति का घर है, जो भक्ति है, वह प्रेम पर आधारित है। बिना प्रेम के भक्ति संभव नहीं है। तो कबीरदास जी कहते हैं कि कबीर यह घर प्रेम का, ये जो घर है वह प्रेम का है। ये भक्ति जो है ये प्रेम के द्वारा ही संभव है। यह खाला का घर नहीं है। खाला ये उर्दू ज़बान में प्रयुक्त होने वाला शब्द है जिसका अर्थ है मौसी। तो खाला का घर नहीं, यह खाला का घर नहीं है, यह मौसी का घर नहीं है, यह कोई ऐसा नहीं है ये भक्ति का मार्ग किस पे ऐरा गैरा कोई भी चल सकता है। इस भक्ति के मार्ग में वही चल सकता है, भक्ति रूपी घर में वही रह सकता है जिसके हृदय में ईश्वर के प्रति अगाध प्रेम हो, है ना, वह प्रेम निष्काम हो, निष्कपट हो, ऐसा प्रेम जिसके हृदय में है वही जो है भक्ति रूपी घर में रह सकता है। कोई भी ऐरा गैरा, ये कोई मौसी का घर नहीं है कि कोई भी चला आएगा। कहते हैं कबीरदास जी, शीश उतारे हाथ कर, शीश उतारे हाथ कर, अर्थात जो अपना सर काट करके हाथ पर ले सके। तात्पर्य यह है कि जो अपने प्राणों का उत्सर्ग कर सके, जो अपने प्राणों का भक्ति पथ पर बलिदान कर सके, सो पैठे घर माही, वही इस घर में, इस भक्ति रूपी घर में प्रवेश करे, क्योंकि भक्ति का मार्ग इतना सहज नहीं होता। इस मार्ग में ढेर सारी बाधाएँ होती हैं, एक प्रकार से तप करना होता है, तब जाकर के कहीं हमारे अंदर ईश्वर प्रेम के द्वारा परमात्मा का दर्शन होता है। तो यह इतना सहज मार्ग नहीं है जो आत्मोत्सर्ग कर सकता है, जो अपने अपने आप को ईश्वर के प्रति न्यौछावर कर सकता है, वही इस घर में प्रवेश करे। पैठे यानी प्रवेश करे। जो ये भक्ति रूपी घर है वह सभी के लिए नहीं है। जिसके हृदय में प्रेम है, जो ईश्वर से सच्चा प्रेम करता है, वही भक्ति के मार्ग पे चलते हुए सफलता प्राप्त कर सकता है। इस साखी शीर्षक के अंतर्गत जो अंतिम दोहा है, बड़ा सुंदर कबीरदास जी कहते हैं कहते हैं कि जब मैं था तब हरि नाही, जब मैं था तब हरि नाही, अब हरि हैं मैं नाही। सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। कहते हैं कबीरदास जी, मैं मैं यानी अहंकार। तो कबीरदास जी कहते हैं कि जब तक मेरे अंदर, मेरे आ, मन में, मेरे हृदय में अहंकार का भाव था, तब तक हरि नहीं। तो ऐसा नहीं कि हरि नहीं थे, हरि थे, लेकिन मुझे हरि का, ईश्वर का ज्ञान नहीं था। तब तक मैं ईश्वर की महत्ता को नहीं समझता था, तब तक मुझे ईश्वर का सामीप्य प्राप्त नहीं था, क्योंकि जहाँ अहंकार होगा वहाँ अज्ञान होगा, और जहाँ अज्ञान होगा वहाँ हम ईश्वर को न समझ पाएंगे, न जान पाएंगे, न उनका प्रेम, न उनकी कृपा प्राप्त कर सकेंगे। तो जब मैं था, अर्थात जब मेरे अंदर अहंकार था, तब हरि नहीं, तब मेरे अंदर हरि अर्थात ईश्वर का अंश नहीं था। अर्थात तात्पर्य है कि तब तक मुझे ईश्वर का ज्ञान नहीं था, तब तक मुझे ईश्वर से प्रेम नहीं हुआ, तब तक मुझे ईश्वर की कृपा प्राप्त नहीं हुई। अब हरि हैं, और अब क्या हुआ? अब जब मैं जान गया, जब गुरु की कृपा से मुझे ईश्वर का ज्ञान हो गया, जब ईश्वर के प्रति मेरे हृदय में अनुराग पैदा हो गया, जब मेरे हृदय में ईश्वर का वास है, तब मैं जो अहंकार था वह मेरे भीतर से जा चुका है। तो जब अहंकार था तब हरि नहीं थे, और जब हरि अर्थात ईश्वर हैं तब मेरे अंदर अहंकार नहीं है, क्योंकि जहाँ हरि होंगे वहाँ ज्ञान होगा, और जहाँ ज्ञान रहता है वहाँ अहंकार का निवास हो ही नहीं सकता।
तो इस प्रकार से जब हृदय में भगवान का निवास हो गया, जब हृदय में हरि का निवास हो गया, तो फिर कोई अज्ञानता, कोई अंधकार, कोई अंधियारा नहीं रह गया। सारा अज्ञान, सारा अंधकार दूर हो गया, मिट गया, सब अंधियारा मिट गया। जब दीपक दिखया माही, जब मेरे भीतर ज्ञान का प्रकाश हुआ, दीपक, ज्ञान रूपी दीपक का जब प्रकाश हुआ, तो क्या हुआ? सारा जो अंधियारा था वह समाप्त हो गया, सारा ज्ञान दूर हो गया। तो ये साखी शीर्षक के अंतर्गत कबीरदास जी के दोहे थे जो हमने पढ़ा। ये कबीरदास जी के अपने जीवन के अनुभव हैं जो उन्होंने भक्ति मार्ग पर चलते हुए प्राप्त किए। ये अनुभव हमारे जीवन के लिए बहुत उपयोगी हैं, बहुमूल्य धरोहर हैं ये। इन दोहों से प्राप्त शिक्षाओं को जो ये साखी कहा गया था, ये जो सीख है, इनको सीख करके हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। हम इन सारे बातों को आत्मसात करके, इन सारे विचारों को अपने अंदर भर करके परमपिता परमेश्वर के सन्निकट जा सकते हैं। तो आज की यह कक्षा यहीं समाप्त होती है। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ।